मां kamakhya devi mandir के बारे में तो आपने सुना ही होगा और हो सकता है आप में से कई यहाँ गए भी हों। आज हम आपको इस मंदिर से जुड़ी कुछ रोचक बातें बताएंगे, लेकिन पहले अगर आप नए हैं तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए इस चैनल को ऐसे ही और वीडियोस देखने के लिए। माता शक्ति के इक्यावन शक्तिपीठों में से एक है कामाख्या शक्तिपीठ। इसे अघोरियों का गढ़ माना जाता है। ये मंदिर नीलांचल पर्वत से 10 किलोमीटर दूर मौजूद है। बता दें, इस मंदिर में एक कुंड है जो फूलों से ढका हुआ है। इस कुंड से आप पवित्र जल निकलता हुआ देख पाएंगे। लोग अपनी इच्छाएं पूरी होने के बाद यहाँ कन्या पूजन व भंडारा भी कराते हैं। साथ ही यहाँ पशुओं की बलि भी चढ़ाई जाती है, लेकिन हाँ, मादा जानवरों की बलि नहीं चढ़ाई जाती। kamakhya mandir को तीन हिस्सों में बनाया है। पहला सबसे बड़ा है जिसमें हर कोई नहीं जा सकता। दूसरे हिस्से में माता के दर्शन होते हैं, जहां एक पत्थर से पानी निकलता है। माना जाता है कि महीने के तीन दिन माता को पीरियड्स होते हैं। तीन दिन कपट बंद रहते हैं। वैज्ञानिकों के लिए ये अब भी एक पहेली ही है। मंदिर में देवी की कोई प्रतिमा नहीं है, बल्कि योनि के स्वरूप में यहाँ उनकी पूजा की जाती है। योनि की मूर्ति गुफा के एक कोने में स्थापित है। जून में मंदिर के पास ब्रह्मपुत्र नदी लाल हो जाती है। ऐसा कहा जाता है कि ये समय माता के मासिक धर्म का होता है। इस दौरान मंदिर में तीन दिन कपाट बंद रहते हैं और चौथे दिन प्रजनन उत्सव मनाया जाता है। kamakhya mandir में प्रसाद के रूप में यहाँ मासिक धर्म से लिपटी खून की रुई मिलती है। इस रुई को पाने के लिए लोगों की खूब लंबी लाइन लगती है। ये जगह तंत्र साधना के लिए भी काफी फेमस है। यहाँ पर साधु और अघोरियों का तांता लगता है। यहाँ काफी ज्यादा काला जादू भी होता है। तो ये थे कुछ तथ्य kamakhya devi mandir के। अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।